सुप्रभात फ्रेंड्स, shlok श्रृंखला में आपका स्वागत है। आज का हमारा shlok इस प्रकार है। कराग्रे वसते लक्ष्मी, करमध्ये सरस्वती, करमूले तु गोविंदा, प्रभाते करदर्शनम। अर्थात मेरे हाथ के अग्रभाग में भगवती लक्ष्मी का निवास है, मध्य भाग में विद्यादात्री सरस्वती और मूल भाग में भगवान विष्णु का निवास है। अतः प्रभात काल में मैं इनका दर्शन करता हूँ। इस shlok में धन की देवी लक्ष्मी, विद्या की देवी सरस्वती और अपार शक्ति के दाता, सृष्टि के पालनहार भगवान विष्णु की स्तुति की गई है, ताकि जीवन में धन, विद्या और भगवान भगवत कृपा की प्राप्ति हो सके। हथेलियों के दर्शन का मूल भाव यही है कि हम अपने कर्म पर विश्वास करें, जिससे जीवन में धन, सुख और ज्ञान प्राप्त कर सकें। हमारे हाथों से कोई बुरा काम न हो एवं दूसरों की मदद के लिए हमेशा हाथ आगे बढ़ें। कर दर्शन का दूसरा पहलू यह भी है कि हमारी वृत्तियां भगवत चिंतन की ओर प्रवृत्त हों। ऐसा करने से शुद्ध सात्विक कार्य करने की प्रेरणा मिलती है। साथ ही पराश्रित न रहकर अपनी मेहनत से जीविका कमाने की भावना भी पैदा होती है। हम यूं कहें, कराग्रे वसति लक्ष्मी क्यों देखते हैं सुबह अपनी हथेलियां, यह आपकी आंखें खोल देता है। जैसे दिन का शुभ आरंभ शुभ चीज़ों को देखने से होता है, इसके लिए भारतीय ऋषि मुनियों ने हमें कर दर्शनम यानी हाथों के दर्शन का संस्कार दिया है। शास्त्री में भी, शास्त्रों में भी जागते ही बिस्तर पर सबसे पहले बैठकर दोनों हाथों की हथेलियों के दर्शन का विधान बताया गया है। इससे व्यक्ति की दशा सुधरती है और सौभाग्य में वृद्धि होती है। जब आप सुबह नींद से जागें तो अपनी हथेलियों को आपस में मिलाकर पुस्तक की तरह खोल लें और यह shlok पढ़ते हुए हथेलियों का दर्शन करें। धन्यवाद।